इस वीडियो में सात से आठ CMA का ऑफिशियल ANNOUNCEMENT के बारे में बात करेंगे। CMA intermediate foundation and final सारे स्टूडेंट के लिए। सबसे पहले इंटरमीडिएट एंड फाइनल स्टूडेंट को UPDATE करेंगे। जो लोग फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं उनको डाउट आता रहता है। सबसे पहले icmai का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, स्टूडेंट कनेक्ट पोर्टल पे आपको क्लिक कर देना है। आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे, स्टूडेंट पूछते भी रहते हैं, आप लोग प्लीज़ पास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर करके जाइए एग्जाम देने। यहाँ पे आपको पास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर आपको लास्ट एग्जाम का आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। प्लीज़ आप लोग जाइए लास्ट एग्जाम का क्वेश्चन पेपर को दो तीन साल का करके। स्टूडेंट पूछते रहते हैं किस तरीके से डाउनलोड करें लास्ट एग्जाम का क्वेश्चन पेपर। इसी तरीके से CMA foundation intermediate and final का स्टूडेंट डाउनलोड कर सकते हैं। ये आप लोगों के लिए फर्स्ट UPDATE था। अब बात कर लेते हैं सेकेंड UPDATE के बारे में। कुछ स्टूडेंट पूछते हैं सजेस्टेड आंसर शीट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके नीचे में ही सजेस्टेड आंसर शीट है, आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। ये दो UPDATE कर दिए CMA intermediate and CMA final student के लिए। नेक्स्ट एग्जाम के लिए आप सारे स्टूडेंट को ऑल द बेस्ट, अच्छे से आप लोग एग्जाम में अपीयर कीजिए। पास्ट एग्जाम का क्वेश्चन पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब बात कर लेते हैं CMA foundation स्टूडेंट के लिए। अब सारा UPDATE CMA foundation student के लिए है। अब बात कर लेते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट UPDATE के बारे में, जो कि CMA foundation स्टूडेंट के लिए। जैसे कि आप लोगों को पता है एडमिट कार्ड आ चुका है। आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा। आप लोगों का ऑफलाइन एग्जाम नहीं, ऑनलाइन एग्जाम में भी डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकलवा करके अपने पास रखना है एडमिट कार्ड को। कुछ स्टूडेंट को लगता है ऑनलाइन एग्जाम इसीलिए प्रिंट आउट नहीं निकल पाएंगे, आपको प्रिंट आउट निकलवा करके अपने पास रखना है। अब बात कर लेते हैं फोर्थ इंपॉर्टेंट UPDATE के बारे में, जो कि जैसे कि आप लोगों को पता है कल आप लोगों का मॉडल एग्जाम है। ये कंपलसरी एग्जाम नहीं होता, लेकिन आप सारे स्टूडेंट को देना चाहिए। मॉडल एग्जाम जितना दोगे आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। कैसे आप लोगों को फाइनल एग्जाम में अपीयर करना है। सो दस बजे से लेकर के दस पच्चीस तक आपको पेपर वन एंड पेपर टू का एग्जाम होगा, बीच में ब्रेक होगा। दस पैंतीस से लेकर के ग्यारह बजे तक आपको पेपर थ्री एंड पेपर फोर का एग्जाम होगा। अब बात कर लेते हैं फिफ्थ UPDATE के बारे में। मॉडल एग्जाम के साथ अपना एडमिट कार्ड और साथ में कोई भी गवर्नमेंट आईडी प्रूफ अपने पास रखोगे, जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence, इन सब में से कोई एक होगा तो चल जाएगा। अब बात कर लेते हैं सिक्स UPDATE के बारे में। आपको registration number, date of birth, pass की एक पेपर पे लिख करके रखिएगा, क्योंकि अब जैसे ही आप लॉगिन करोगे एग्जाम देने के लिए, इसके बाद आप मेल को एक्सेस नहीं कर सकते हो। सिक्स UPDATE के बारे में जान लेते हैं। आपको लैपटॉप या कंप्यूटर पे भी एग्जाम दे सकते हो या मोबाइल फ़ोन पे भी एग्जाम दे सकते हो। मॉडल एग्जाम जिस चीज़ पे दीजिएगा उसी पे ही फाइनल एग्जाम आप लोग दीजिएगा, जो कि तेरह जनवरी को हो रहा है। अब बात कर लेते हैं सेवेंथ UPDATE के बारे में। चाहे आप मोबाइल से एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप लैपटॉप या डेस्कटॉप से एग्जाम दे रहे हो, आप लोगों का वेब कैम एंड माइक्रोफोन ये सही होना चाहिए। अगर सही नहीं होगा तो क्वेश्चन पेपर आपके सामने नहीं आएगा। अब बात कर लेते हैं आठवां UPDATE के बारे में। आपका मॉडल एग्जाम हो या फाइनल एग्जाम जो कि तेरह जनवरी को हो रहा है, इस पेपर में कोई भी निगेटिव, किसी भी पेपर में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप लोग एक भी क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आओगे। अब बात कर लेते हैं नाइन्थ UPDATE के बारे में। अगर पावर फेलियर ऐसा कुछ भी होता है या कनेक्शन इन इंटरनेट कनेक्शन में कोई भी प्रॉब्लम, तो दोबारा से लॉगिन कर लीजिएगा। टेस्ट के दौरान प्लीज़ जब तक आप पूरा टेस्ट कंप्लीट ना हो जाए तब तक आप सबमिट बटन को क्लिक नहीं कीजिएगा, अदरवाइज सबमिट हो जाएगा तो दोबारा ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये सारा डिटेल को आपको पेपर पे नोट करके रखना है। नाइन्थ UPDATE के बारे में जान लेते हैं। मॉडल एग्जाम के लिए कोई भी पास की नहीं मिलता। जब आपको फाइनल एग्जाम जो कि तेरह जनवरी को होगा उससे एक दिन पहले आपको पास की आपके मेल पे आ जाएगा और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी। I hope कि आपके एग्जाम से रिलेटेड सारा डाउट क्लियर हो गया। फिर भी कोई डाउट है तो यूट्यूब comment बॉक्स ओपन है, आप वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो। और लास्ट में छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए, ताकि आपको CMA रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट UPDATE और ANNOUNCEMENT मिस ना हो पाए।